Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है और वो Avadh University से है, Avadh University के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है 2022 में आने वाले क्वेश्चन। 22 मार्च को आपका पेपर है, 22 मार्च को आपको पेपर है मनोविज्ञान का। साइकोलॉजी के बारे में हम याद करेंगे कि क्या-क्या क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके 22 तारीख के एग्जाम में, कौन-कौन से क्वेश्चन इंपोर्टेंट रहने वाले हैं और आप इन क्वेश्चन को कैसे तैयार करने वाले हैं, ठीक है। और कौन-कौन से क्वेश्चन आपको पढ़ने चाहिए। लाइफ टाइम है, मतलब कि आपका एक दिन है और कल आप पेपर देने वाले हो, दोपहर 2 बजे से आपका पेपर है, ठीक है। तो उसका तरीका क्या होगा पेपर का, वो ध्यान से देख लो। और यही क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है, बाकी कुछ और मत पढ़ना, पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आप इन क्वेश्चनों को अपने बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है, क्वेश्चन बैंक जो भी लेके आए हो आप मार्केट से, सीरीज वगैरह, उस पर आप टिक लगा सकते हो। यदि आप इसके नोट्स हमसे चाहते हो, हम नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर रखे हैं। नोट्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का दे रखा है, टेलीग्राम पर सारे नोट्स मिल जाएँगे, आप आपको वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और फिर भी कोई इशू आ रहा है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर आपको लिंक मिल जाएँगे, ठीक है। कोई इशू हो तो बता सकते हो। अब बात करने वाले हैं फर्स्ट सेमेस्टर वाले छात्रों की, जो कल पेपर है आपका, तो उसमें क्या-क्या पढ़ोगे। तो सबसे पहले तो आप ये देखोगे कि जो साइकोलॉजी है, मतलब कि मनोविज्ञान है, वो मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है, मतलब का अर्थ का मतलब होता है उसकी मनोविज्ञान की परिभाषा क्या होती है, ये देखेंगे। उसकी प्रकृति, उसका अध्ययन विधि क्या होती है, उसको पढ़ने की विधि क्या है, समझ रहे हो ना, उसके बारे में देखेंगे। वही बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यवहार। व्यवहार का अध्ययन क्या होता है, व्यवहार का अध्ययन, उसका उपागम के बारे में हम देखेंगे, ठीक है, उपागम के बारे में हम देखेंगे। ये क्वेश्चन पर टिक लगा लीजिए। उसके बाद में हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करने वाले हैं। देखिए यहां से नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवधान क्या होता है। अवधान क्या होता है, उसकी विशेषताएं, उनकी दशाओं के बारे में हम याद करेंगे, उनकी क्या-क्या दशाएं हैं, ठीक है, और अध्याय क्या है वो हम देखेंगे, इसके बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है अवधान के बारे में। उसके बाद में प्रत्यक्ष, प्रत्यक्षीकरण क्या होता है, मतलब प्रत्यक्षीकरण की परिभाषा क्या होती है, उसकी क्या विशेषता होती है, प्रत्यक्षात्मक संगठन क्या है, संगठन के बारे में भी हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। आप ये अच्छी तरीके से पढ़ लेना, टाइम है आपके पास, पूरा नाइट का है, आप एक बार पढ़ लोगे ना। मैं आपसे यही कहना चाहूंगा, यदि आपके पेपर में कोई क्वेश्चन आ भी जाता है और आपको वो याद नहीं है, मतलब याद है, पढ़ा था, मुझे याद नहीं आ रहा, पूरी तरीके से याद नहीं है, फिर भी मैं उनसे कहना चाहूंगा वो क्वेश्चन को छोड़ के मत आना, जो जो आपको याद है उसके आधार पर बना के करके आना क्वेश्चन को, ठीक है, लेकिन छोड़ के आप नहीं आएंगे, ठीक, इस बात को आपको याद रखना है। वही बात करें प्रसाद, देखो प्रत्यक्षात्मक जो भ्रम है उसके प्रकार कितने होते हैं, सिद्धांत क्या होता है, आप इसको पढ़ेंगे। वही बात की जाए सीखना क्या होता है, उसकी प्रक्रिया, सीखने की क्रियात्मक कह सकते हैं क्रिया प्रसूत बंध सिद्धांत क्या होता है, आप इसको पढ़ेंगे। वही बात करते हैं स्मृति किसे कहते हैं, स्मृति किसे कहते हैं, इसके अंग और प्रकार कितने होते हैं स्मृति की, वो हम देखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, इस क्वेश्चन पर आप टिक लगाइएगा।
बुद्धि तो आप जानते होंगे, बुद्धि बुद्धि की परिभाषा, प्रकार और उसको हम किस तरीके से परीक्षण कर सकते हैं, ठीक है, उसको जांच कैसे सकते हैं वो आप देखेंगे। इसको आप परिभाषित करना है, प्रकार देखना है। व्यक्तित्व क्या होता है, उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं, व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं, इस क्वेश्चन को आप पढ़ेंगे, ठीक है। वही बात की जाए प्रत्येक, ठीक है, जो प्रेरक या अधिप्रेरक, देखो प्रेरक को हम अधिप्रेरक भी बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर मोटिव भी बोलते हैं इसको। मोटिव का अर्थ क्या होता है, उसके प्रकार क्या होते हैं, आप इसको याद करेंगे। मोटिव किसे कहते हैं आप ये देखेंगे। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपको टिक लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है संवेग का विस्तार और व्यवहार, आप ये देखेंगे। और साथ ही साथ जो प्रेरक की शक्ति होती है उसकी विशेषताएं होती हैं, आप इसको देखेंगे। मतलब कि 22 तारीख के पेपर में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप टॉप करना चाहते हैं तो इन सारे क्वेश्चनों को पढ़ना बहुत जरूरी है। देखो टॉप का मतलब है नब्बे परसेंट पचानवे परसेंट ऐसे लाना है, क्योंकि हम आपके यूनिवर्सिटी को फॉलो कर रहे हैं बहुत अच्छी तरीके से और ये आपको मिलने वाला है, ठीक है। वही बात करें संवेग के प्रमुख सिद्धांत क्या क्या होते हैं। संवेग के प्रमुख सिद्धांतों को और जेम्स के लॉरेज सिद्धांत की जो आलोचना करनी है, आलोचनात्मक व्याख्या जिसे कहते हैं, ठीक है, आलोचनात्मक व्याख्या जिसे बोले, ये करने के लिए बोलता है। मनोविज्ञान का व्यवहार की जो है, देखो मनोविज्ञान व्यवहार की विज्ञान है, समझाइए। ये आपको स्पष्ट करने के लिए बोलता है कि भाई इसको स्पष्ट कर दो कि जो मनोविज्ञान की व्यवहार की जो व्यवहार की जो विज्ञान है इसको समझाना है कि मनोविज्ञान है वो व्यवहार की विज्ञान है, इसको स्पष्ट करिए। इस तरीके से क्वेश्चन आपसे बनता है, इसको आप देखेंगे। उसके बाद में आपको देखो ये क्वेश्चन करना है, जो निरीक्षण विधि और प्रयोगात्मक विधि में अंतर क्या होता है, इसमें शॉर्ट में देखने को मिलेगा। और दीर्घकालीन स्मृति किसे कहते हैं, देखो मैंने ऊपर आपको स्मृति बताई थी, स्मृति किसे कहते हैं, स्मृति के प्रकार क्या होते हैं, तो दीर्घकालीन स्मृति होती है, आप इसको देखेंगे। वही बात करें, देखो विस्मरण के व्याकरण के सिद्धांत क्या होता है, व्यतिकरण का सिद्धांत जिसे कहते हैं। और साथ ही साथ आप ये देखेंगे कि व्यक्ति के जीवन में जो विस्मरण है उसका क्या महत्व होता है, ठीक है। इस विस्मरण के बारे में आप एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे पूरे क्वेश्चन को, ठीक है बेटा, इसको अच्छे तरीके से देख लेना है। और लास्ट में ये क्वेश्चन रहे आपके बस, अब बाकी कुछ नहीं है इसमें। ये देख सकते हो कि बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं, इसकी अवधारणा के बारे में, मानसिक आयु क्या होती है, ये सब सारे क्वेश्चन शॉर्ट में देखने को मिलेंगे। आप इन क्वेश्चनों को एक बार पढ़ लेते हो ना, एक बार पढ़ लेते हो तो आप आसानी से पढ़ पाओगे, कोई इशू नहीं है। मैं पेपर से पहले भी दे चुका हूं क्वेश्चनों को, आपको पता होगा, जिसने देखी होगी वीडियो उसको पता है। सामूहिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण क्या होता है, अच्छे व्यक्तित्व की परिभाषा के बारे में आपको देखेंगे। अंतर्मुखी और बहुमुखी व्यक्ति में अंतर क्या होता है आप ये देखेंगे। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, इसको पढ़ के जाएंगे। बस लास्ट में ये दो क्वेश्चन है जो होता है, देखो भूख प्रेरक और उपलब्धि प्रेरक और शक्ति प्रेरक, इनको बारे में आप देखेंगे। शॉर्ट में देखते हैं व्यक्ति के जीवन में संवेगों का महत्व क्या होता है, आप इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये आपने अपने बुक नोट्स गेस पेपर में टिक लगा लिए होंगे I hope, और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अभी करो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों को शेयर करोगे सभी लोग। अभी करो फटाफट सब्सक्राइब करो और बेल आइकन के प्रेस करो, ठीक है, क्योंकि जो भी आपको नेक्स्ट जो पेपर होगा उससे पहले आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ। एग्जाम में वही आएंगे, नब्बे परसेंट लाना है तो टॉप वाले ये क्वेश्चन देखने पड़ेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video, bye bye.